हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे सैमसंग गैलेक्सी Note 20 और Note 20 Ultra के camera not working problem solution के बारे में। अगर कैमरा काम नहीं कर रहा है, फेल्ड आ रहा है, तो मैं आप लोगों को एकदम आसान सा सॉल्यूशन बताने वाला हूँ इस वीडियो में, जो कि आप लोग इस वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, तो देखिए, अगर आप लोग कैमरा से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ रही है तो दो प्रॉब्लम आ सकती है। जैसे फर्स्ट हो गया सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम, सेकंड हो गया हार्डवेयर प्रॉब्लम। सबसे पहले हम बात करते हैं सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम के बारे में। आप लोग कैमरा ओपन करें, जैसे मेरे फ़ोन में कोई भी कैमरा की प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आप लोग के फ़ोन में आ रही होगी कैमरा की प्रॉब्लम, तो सबसे पहले आप लोग सेटिंग ओपन करेंगे और आप लोग को जो है रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करके एक बार आप लोग अपने कैमरा की सेटिंग्स को रीसेट कर लेना है। रीसेट करने के बाद क्या रहेगा कि अगर कोई भी गलत एक्टिविटी हुई होगी तो सभी का सभी फिक्स हो जाएगा, जिससे हो सकता है आप लोगों का कैमरा फिर से काम करना स्टार्ट कर दे। ओके, आ, उसके बाद अगर कैमरा तक ओपन नहीं हो पा रहे, आप लोग सेटिंग तक भी नहीं जा पा रहे, तो आप लोग कैमरा को लॉन्ग प्रेस करेंगे, ऐप इन्फो पे क्लिक करके स्टोरेज पे क्लिक करके यहाँ से आप लोग डाटा को क्लियर करेंगे। देखिए, कैमरा रिस्टोर करते या फिर डाटा क्लियर करते, यहाँ पे आप लोग का डाटा डिलीट नहीं होता। काफ़ी सारे लोगों का ये डाउट रहता है कि भाई हमने जो फ़ोटोज़ क्लिक किया है, वीडियोस रिकॉर्ड किया है, सेल्फी क्लिक किया है, कहीं वो तो डिलीट नहीं होगी। तो देखिए, वो सब चीज़ें डिलीट नहीं होता है। मैं आप लोगों को बता दूँ, ये ट्रिक आप लोग फॉलो करें, काफ़ी चांस है कि आप लोग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अगर नहीं होता तो लास्ट में क्या करिए, आप लोग कैमरा ओपन करिए, सेटिंग में जाइए इसके, और यहाँ से आप लोग अबाउट कैमरा में चेक करिए, अगर अपडेट आया होगा यहाँ पे, क्योंकि सैमसंग अपने फ्लैगशिप सीरीज़ में जो है अपडेट देते रहता है हर एक ऐप में, मतलब डिफ़ॉल्ट ऐप्स में भी अपडेट मिलता रहता है, तो कैमरा को अपडेट करिए, अपडेट आया होगा, अपडेट करने के बाद भी आप लोग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो जो मैंने आप लोगों को तीन ट्रिक बताया हूँ, हंड्रेड परसेंट वर्किंग है और एक ना एक ट्रिक काम कर ही देगी, तो आप लोग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये तीनों ट्रिक से आप लोग की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो लास्ट में एक ही ऑप्शन बचता है कि एक बार आप लोग अपने फ़ोन को रीसेट करिए। ओके, और अगर रीसेट करने से भी बात नहीं बनती तो हो सकता है ये प्रॉब्लम हार्डवेयर की हो। जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था वीडियो स्टार्टिंग में कि दो तरीके से प्रॉब्लम आ सकती है, सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम, हार्डवेयर की प्रॉब्लम। सॉफ्टवेयर का सॉल्यूशन मैंने आप लोगों को बता दिया, अगर उससे सॉल्व नहीं होता तो हो सकता है प्रॉब्लम हार्डवेयर की हो, और हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी तो फ़ोन को टेक्नीशियन के पास ही भेजना पड़ेगा, सर्विस सेंटर फ़ोन को भेजना पड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.